अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर Properties Of Hydrides. 15 नंबर ग्रुप के हाइड्राइड्स की प्रॉपर्टी बात करते हैं। सबसे पहले तो हाइड्राइड बनाओ सबके। हाँ, सबसे पहले हाइड्राइड, नाइट्रोजन का हाइड्राइड क्या होगा? NH3, ठीक है। इसी तरह से फॉस्फोरस का हाइड्राइड क्या होता है? PH3। आर्सेनिक का हाइड्राइड क्या होता है? AsH3। एंटीमनी का हाइड्राइड क्या होता है? SbH3। बिस्मुथ का हाइड्राइड क्या होता है? BiH3। अब यहां पर इसको अमोनिया बोलते हैं, इसको फॉस्फीन बोलते हैं, और आगे के कंपाउंड के नाम तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। अब इनकी प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सबसे पहले तो कि इन हाइड्राइड की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। सबसे पहले अपन लुईस बेसिसिटी को चेक करते हैं कि कौन है इसमें से ज्यादा बेसिक है। तो इनमें से सबसे ज्यादा बेसिक है अमोनिया। रीजन मैं थोड़ी देर में बताता हूं, लेकिन ऑर्डर जरा चेक कर लो। ऊपर से नीचे जाने पर, when you are going from top to bottom, ऊपर से नीचे जाने पर बेसिक नेचर या बेसिसिटी घटने लगती है। सबसे ज्यादा अमोनिया बेसिक है, फिर कौन आएगा? फॉस्फीन, फिर कौन आएगा? AsH3, फिर कौन आएगा? SbH3, फिर कौन आएगा सबसे लास्ट में? BiH3। भैया ये है कहानी। इनमें से सबसे ज्यादा बेसिक है अमोनिया। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऊपर से नीचे जाने पर, फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे जाने पर एटम का साइज बढ़ने लगता है। साइज बढ़ने की वजह से इनके ऊपर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो लोन पेयर होते हैं, वो इजीली अवेलेबल नहीं होते, क्योंकि साइज बहुत बड़ा है तो बाहर से कोई आने वाली स्पीसी इनको अप्रोच नहीं कर पाती। समझ रहे हो भाई? कोई छोटा लड़का तो उससे तो रोटी खींच के भाग जाओगे, लेकिन बड़ा लड़का उससे रोटी खींच के बताओ वो लप्पड़ नहीं मारेगा। आ गया समझ में? तो बिस्मुथ बहुत बड़ा है, उससे पंगा कौन ले, वो इतने आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं देगा। तो बिस्मुथ की साइज बहुत बड़ी है, तो वो कहता है भैया मैं इलेक्ट्रॉन नहीं दूंगा क्योंकि मैं बहुत डिफ्यूज हूं, बहुत पावरफुल हूं। Why I should give the electron, भगो यहां से। तो इस केस में आपका जो अमोनिया होता है वो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होता है, क्योंकि ये आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है छोटे साइज की वजह से। आया समझ में? इन सब में अमोनिया स्ट्रॉन्ग है, बट वैसे अमोनिया वीक है। चलिए, तो ऊपर से नीचे जाने पर बेसिसिटी घटने लगती है। रीजन क्या है वो मैंने आपको बता दिया। हर किसी के पास एक लोन पेयर होता है और क्योंकि साइज ऑफ एलिमेंट ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ता है, जिसकी वजह से उनमें डिफ्यूजन ज्यादा होता है और उनकी बेसिसिटी घटने लगती है। अमोनिया सबसे ज्यादा बेसिक है इनमें। अब हम बात करेंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग की। सबसे प्रॉपरली आपको सबको पता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है फ्लोरीन बनाता है या फिर, अ, ऑक्सीजन बनाता है या फिर नाइट्रोजन बनाता है। इनके अलावा तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के चांसेस किसी के भी नहीं होते, घटते रहते हैं। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी सबसे ज्यादा कौन बनाएगा? अमोनिया। फिर उसके बाद तो धीरे-धीरे घटता जाएगा। इनफैक्ट सब में बाकी जितने भी हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी बहुत ना के बराबर होती है।
नो हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कौन करता है? सिर्फ़ नाइट्रोजन वाला कंपाउंड हाइड्राइड NH3 और कोई नहीं करता। तो ऊपर से नीचे जाने पर यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की टेंडेंसी घटने लगती है। इनमें तो ना के बराबर होती है, ना के बराबर, लिख लेना, ना के बराबर। कितना बेसुरा गा रहा हूँ मैं, आजकल मेरे राग खत्म हो गए हैं। चलिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गया। अब बात करते हैं रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी की। ना what do you mean by reducing property reducing property का मतलब जो सामने वाले को रिड्यूस कर दे। आ गया समझ में? सामने वाले को रिड्यूस कर दे। मतलब सामने वाले को अगर रिड्यूस करना है तो उसको क्या करना पड़ेगा? हाइड्रोजन, इसको हाइड्रोजन डोनेट करना पड़ेगा। हाइड्रोजन डोनेट कौन करेगा आसानी से? जरा आप चेक करो। ये ये जो स्पीसी है हाइड्राइड, उनको हाइड्रोजन डोनेट करना पड़ेगा ताकि वो सामने वाला उसको गेन करे। जैसे ही सामने वाला गेन करेगा उसका रिडक्शन हो जाएगा, क्योंकि अपने को पता है कि addition of hydrogen is called reduction. जरा समझिए, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब है कि सामने वाले को रिड्यूस करना, सामने वाले को क्या करना, हाइड्रोजन गेन करवाना, सामने वाले को हाइड्रोजन गेन कराना या खुद हाइड्रोजन को लूज करना। तो अब हमारे पास क्वेश्चन ये है कि अमोनिया की बात करें या फिर फोस्फीन की बात करें, ठीक है, या फिर AsH3 की बात करें या फिर SbH3 की बात करें या फिर BiH3 की बात करें, इनमें से अगर मैं आपसे पूछूँ कि कौन आसानी से हाइड्रोजन छोड़ देगा, क्योंकि <coughs> रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? <coughs> रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब होता है सामने वाले को रिड्यूस करना, मतलब इनको हाइड्रोजन डोनेट करना है, इन इन सारी स्पीसी को हाइड्रोजन डोनेट करना है। अब मेरा सवाल समझो, मेरा सवाल ये कि इनमें से आसानी से हाइड्रोजन कौन छोड़ेगा? इनमें से आसानी से हाइड्रोजन कौन छोड़ेगा? यस, जिसका साइज बहुत बड़ा है, बिस्मिथ। आपको पता है, जरा आप चेक करो, देखो नाइट्रोजन जो है ना, साइज छोटी होती है उसकी, ठीक है। अब ये नाइट्रोजन है, अब हाइड्रोजन ने इसके साथ बॉन्ड बना के रखा हुआ है, ये हाइड्रोजन है, ठीक है। अब ये जो बॉन्ड लेंथ है बेसिक, अगर ये नाइट्रोजन है और ये हाइड्रोजन है तो बॉन्ड लेंथ बहुत कम है, ये नाइट्रोजन है और ये हाइड्रोजन है। बट बिस्मिथ की बात करो तो बिस्मिथ तो पापा है, इतना बड़ा है, हाइड्रोजन ये है। अगर बॉन्ड लेंथ देखें तो यहाँ पर बॉन्ड लेंथ बहुत ज्यादा है, जितना बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी उसको तोड़ना उतना ही ज्यादा आसान होगा। तो यहाँ पर बिस्मिथ के हाइड्राइड को तोड़ना आसान है, इसका मतलब this is very good reducing agent, इसकी रिड्यूसिंग कैपेसिटी सबसे ज्यादा होती है। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग कैपेसिटी सबसे ज्यादा किसमें है? बिस्मिथ की, फिर एंटीमनी की, फिर आर्सेनिक की। सबसे कम रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी किसकी है? ये भाई साहब अमोनिया की। जरा समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको दिमाग लगाओ। आपसे पूछा गया रिड्यूसिंग कैपेसिटी, मतलब रिड्यूसिंग कैपेसिटी का मतलब सामने वाले को रिड्यूस करना, सामने वाले को रिड्यूस करने का मतलब है उसको हाइड्रोजन देना, यानी कि आपको हाइड्रोजन छोड़ना पड़ेगा।
आप में से ऐसा कौन है जो कि हाइड्रोजन आसानी से छोड़ेगा, जिसका साइज बड़ा है, क्योंकि बॉन्ड का लेंथ ज्यादा होगा, उसको आसानी से तोड़ना आसान होगा। तो बिस्मिथ का जो हाइड्राइड है उसको तोड़ना बहुत आसान है, तो वहां से हाइड्रोजन बड़े आसानी से बाहर निकल जाएगा, और क्योंकि हाइड्रोजन यहां से आसानी से बाहर निकल जाएगा तो इसकी रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी बेहद अच्छी है। तो यहां पर आप लोग याद रखिए कि रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी की जब भी बात होती है तो ऊपर से नीचे जाने पर रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी आरपी की वैल्यू बढ़ती है, मतलब रिड्यूसिंग एजेंट का प्रॉपर्टी इंक्रीज होता है। आप लोग याद रखिएगा भैया, डाउन द ग्रुप सबको याद हो गया। टॉप मोस्ट पे नोट लगा लो, ये सवाल बहुत पूछा गया, मैं आपको गारंटी देता हूं इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं भैया। This is the most important, जब मैं बोलूं मोस्ट इंपोर्टेंट कॉपी में लिख लेना।